अपना ब्रेकप होजाने के बाद एक लड़की को सूपर पाउर मिल दिया जिसो टाइम को स्टॉप कर सकता है टाइम स्टॉप करकर लोगों के साथ तो कुछ भी कर सकता था हेलो फ्रेंड्स इसी गन से परबेस्ट आज मैं आपको कैश बैक यह 2006 की एक फैंटेसी रोमेंस होलिवड मुवी एक्स्पेंट करने वालो अगर आपको वीडियो चाहता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा तो बिना किसी तरीक है एक्सपेंशन स्टा एक दूसरे को आई लवे पूल रहे थे और नेक्स्ट वेक सुजी किसी और के साथ थी तो शायद उसको भी आई लवे पूल रहे होगी पर इसका कोई भी मीनिंग नहीं है पर इनके फ्रेंड का नाम था शौन शौन उससे समझाने की कोशिश करता है उसे सिर्फ एक बेडर option मिल गया इसी वज़े से उसके पास हो चले के उसके बारे में तुमें जादा सोचना नहीं चाहिए तुम किसी beautiful से लड़की को date करो फिर सुजी को jealous लगेगा और तुम्हारे पास हो वापस आ जाएगी शौन का लड़कियों के साथ experience बहुत ही घटिया था हर लगकियों से म पूछा कि क्या हम फिर से एक साथ रह सकते हैं सुजी ने उसे मना कर दिया वो दिन राद हमने बेड में पड़ा रहता था सुजी के जाने के बाद जैसे उसको oxygen चला गया था स्लोली स्लोली उसकी नीन भी चली के उसने सोने का बहुत ट्राइग किया पर फिर भी उकर नहीं करने के लिए स्टाफ की जरूरत थी है बेंगो नेन नहीं आती तो आठ एक्स्टा घंटे बिताने के लिए यहां पर वो जॉब कर लेता है वहां कि जब मैनेजर को इसने देखा तो मैनेजर पहले फुटपॉल का प्रेयर हुआ करता था अब यहां का मैनेजर है यह देखक करते हैं बेंगने हमसे का क्या सुपर मार्केट में टाइम बहुत श्लूली जाता है इसको ज़रा फास करने के लिए हम अलग-अलग चीज़े करते हैं हर एक की अलग-अलग मेख़ड है यह से शाइन प्रवे भी टाइम नहीं देखती जब वह बहुत श्लू गुजरता है इस वज़े से हमेशा उसे कवर अप करकर रखती है यह कांग करने वाले उसके और दो फ्रेंड से पैरी और मैट यह हमेशा एक दुसरे के साथ केम्स केलते रहते हैं कभी शॉपिंग मॉल में रेस लगाते हैं तो कभी लड़कियों के सामान में कुछ अलग सी चीज़े पानी की वो अपनी पावर से सब को स्टॉप कर देता और सारी चीज़े खुमने लग जाता सुबर मार्केट की सारी ब्यूटिफुल लड़कियों को नोटीस करता था उसे लगता है कि लड़कियों में अलग से ही पावर होती है वो जब छोटा था तो एक फॉर इंस्टू अच्छा लगता है क्योंकि उनकी ब्यूटी चैसी है वैसे वह देख सकते है इसे बेन ड्राइंग करते हो अपना टाइम गुजरता था और जब वो अनपॉस करता तो बहुत सारे टाइम घुजर जाता अगले दिन बेन से मिलने के लिए उसका फ्रेंड शौन आया शौन को मदर घर से चली जाती तो दोनों मिलकर न्यूड मैगजिन्स देखते हैं एक दिन जब दोनों देख रहे थे तो शौन की मदर वापस आगे वो इन दोनों की फ्रेंड शिप को अलग ही समझती है आज शौन बेन से कह रहा था तो मैं स्ट्रिप क्लब विगरा मैरे साथ चलन ये मिली थी लॉकरूम में शारन को जर्ण भोग लगे थी तो बैन का सेन्विच मांग लेती है सेन्विच का पिकल शारन के गाल पर लग गया था जैसे में बोल्वर मुविस में होता है वैसे एक रोमेंटिक सा इनका मूमेंट हुआ यह मूमेंट बैन जानना नहीं देना तो इसे फ्रीज करकर रखना चाहता था पर शारन चली के वो कुछ भी कर नहीं पाया उसे अच्छा लग रहा था कि सुजी से मौवान करकर अब वो शारन को लाइक करने लगता है तो इसके फ्रेंड ने डिसकस कर रहे थे मैट करता है आज मैंने शारन को डेट के लिए पोचया मैट इसके लिए बहुत एक्साइड़ था पर बिलिंग को बहुत भुरा लगता है बेनम से कहता है हमेशा मेरे साथ ऐसे ही चिज़े होती रहती है तो जिसको भी लाइक करता है उससे दूर से ले जाते है वह जब चोट लड़की ने उसे अप्रोच किया बेन ने भी अपनी सिगनिचर उस प्लास्टर पर बनाई जब उस लड़की का प्लास्टर निकला तो उसका पूरा हाथ हेर से भर गया था सब लोग उसे चिड़ाने लग गया वह के लिए पढ़ गई थी तो बेन उसके पास आकर बैटा क क्याता है कि हाँ पर कल तुम मुझे यहां मिलने कल स्कूल में कोई भी नहीं होता कल हॉलिडे था तो उने कोई भी डिस्टब नहीं करता अगली दिन बेन ने उसका बहुत वेट किया पर वो आई ही नहीं बात में उसे पता चला कि उस लड़की का ट्रांसपर हो गया है फि के बीच में कुछ है ऐसा कमपल सीरे नहीं पर जब नेक्स डे बेन गाम पर जाता है तो मैट अपने फ्रेंड से शारन के बार में पात कर रहा था वो बता रहा था कि वह और शारन कलडात इंक्टिमेट हुए बेन का दिल तुच जाता है इसे मुमेंट पर उनके मैनेजर उ आता नहीं था तो बहुत ही बुरी तरीके से हाड रहे थे उपजिट टीम के 27 स्कॉल हो गए थे उनके जुरू ही थे बेन को बोर होने लग जाता है तो टाइम को फिर से उसने स्टॉप कर दिया बेनम से गयता है मुझे हमेशा यहाँ पर बहुत जादा से लगता है कोई भ शारन असे उसे कुछ आवाज आई वास पास देखने लग जाता है एक आदमी अनफ्रेज होकर वहाँ से भाग गया बेन सिर्फ अकिला नहीं है जो टेंस टॉप करकर घूंफिर सकता है गूंफिर कर बेन फिर से मैच में वापस है इनका लास्ट कॉल था तो मैड ने जोर स फूटपॉल को किक किया तो मैनेजर की ना को तोड़ देता है उससे हुस्पिटल लेकर गया बेन को कह कर जाता है खरच चौन को गहर चौड देना बेन और शारन फिर कोफी कि लिए अ बेइन शार। कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम सर्फ ऐसा फ्रेंड से मूवी देखने के लिए गए हुए थे बेंड को बात सुनकर अच्छा लगा शारान का एक बाइफ्रेंड था उसे ब्रेक अप किये हुए उसे छे मैंने कुजर चुके बेंड भी अपने ब्रेक अप के बार में उसे बताता है तो वहाँ पर भी उचाना चाहती थी वो बेंड को उसके ड्रेम्स के बार में पूछती है बेंड ने कहा कि मुझे ट्रॉ करना बहुत अच्छा लगता है शाहिद एक दिन उसकी भी आर्ट कैलरी में एसीपिशन हो का शारन ने कहा कि मैं हमेशा एक आर्टिस से मिलना चा को उसके घर पर पार्टी के लिए आना पड़ेगा शारन फिर बेंड से पूछती है क्या उस रात तुम मेरे साथ चलोगे मैं इसके लिए हां कहता है इन दोनों की एक ओफिशन लीड थी मैनेजर ने बेंड को बुला कहा कि बड़े पर एक सप्राइस टीपर भी होनी चाहि और उस लड़के ने कहा कि मैं उस रात बहुत ही बीजी हूँ मेरे एक फ्रेंड को वहाँ पर मैं भेज़ दूँगी कल रात के बाद बेंड को है जगा पर शारन ही दिख रही थी वो टाइम को स्टॉप करकर हमेशा उसे ही ड्रॉ करता ऐसे कुछ दिन बीथ गए और कल मैन पर आज रात हो बहुत सोया उटने के बाद उसे एक आर्ट गैलरी से कॉल आता है बेंड के बिक्चर्स उन्हें बहुत अच्छे लगी थे और उसे मिलने के लिए बुला हुआ था बैन इसके लिए बहुत एक्साइड हो जाता है पर इस सिर्फ उसके फ्रेंड मैड और बै आई हुई थी यह वही स्ट्रीपर थी जो शॉन और बैन बच्पन में देखने के लिए जाय करते थे शॉन मोखे का फाइदा उठा कर उसे डेट के लिए पूछ लेता है शॉन हमेशा लड़कियों से कुछ भी कलर चीज़े बोलता था पर लड़कियों से बच्पन से जान बैन इसमें कोई भी इंट्रेस्ट नहीं दिखा था इसी के पैरलेल में हम दही सकते है मैंने ज़र शारन से बात करने लग जाता है तो शारन इस पर गुस्ता आओके और यहां से निकलने लग के उसने जब उपर बैन और सुजी को देखा तो उसी मुमेंट पर सुजी बैन को सोच नहीं पाता ऐसे उसने दो दिन तक टाइम को स्टॉप करकर रखा था अंपॉस करने के बाद भी उशारन को मना नहीं पाता उसे मिलने के लिए पर शारन उसकी कुछ भी बात नहीं सुनती उसे फिर से नीन अना बन हो जाता है जैसे हमने पहले दिखा था कि बेन की प्रेंड्स ने उसे प्रैंक कॉल करकर एक आड गैलरी में मिलने के लिए बुला हुआ है तो बेन अपने साब आड लेकर उस आड गैलरी में चला जाता है वहां के एजन्ट से उसने बात की तो उसके कोई भी अपॉइंट में नहीं थी पर एजन्ट उसकी ड्राइंग सिर्फ यहीं लगाई हुए थी यह सब कुछ बहुत ही ब्यूटिफुल था बैंसे एक आर्ट के एजन्ट बात करने लगे देती है मुझे तुम्हारी ड्राइंज बहुत ही पसंद आई वो नियॉक से थी उसे बहुत बड़ी ऑपरचुनिटी दे सकती थी बात करते हुए बैंने नोटिस क्या कि शारन भी इस शो देखने के लिए आई हुई है यह आर्ट एजन उसके पूछ रही थी है कि फीचर में तुम क्या करना चाहोगे बैंन कहता है कि मुझे साओध अमेरिका में जाकर ट्राइवल करकर ड्राइंग करनी है एक्च्वल मैं शारन का ड्रीम शला कि श सब्सक्राइब करती है हुई है किस करता है और उसे पर उसी मुमेंट पर उसने टाइम को स्टाप कर लिए अब जब टाइम स्टाप हो गया था तो बेन के साथ शारन भी आस पास घुम सकती थी बहुत शनूग गिरा था शारन को बेन बाहर लेकर आया मिर अवच स के साथ इनकी लव स्टोरी स्टार्ट हुई मैंनम से कहता है लाइफ में बहुत सारे मुमेंट्स होते हैं चो ऐसे ही चले जाते हैं पर अगर आपको लाइफ की ब्यूटी को अप्रिशेट करना है किसी के प्यार में पढ़ना है तो एक बार जरा रूख जाओ इस मुमेंट को अप्रिशेट करो कभी भी उन्हें जाने मनतों इसे ही डूटीफुल मैसेज के साथ ही मुवी एंड हो जाते है